पश्चिम बंगाल में आने वाले साल में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में BJP, टीएमसी, कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस समेत कई अन्य दल भी तैयारियों में जुट गए हैं। इन सब के बीच राजनीतिक पंडितों की माने तो BJP और टीएमसी के बीच बड़ी टक्कर देखने को मिल सकती है। और जब BJP ने चुनावों को लेकर कमर कस ली है तो सबकी नजर पार्टी के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह पर है। आज अमित शाह अपने पश्चिम बंगाल के दौरे पर रहे, पूरा दिन कार्यक्रमों में व्यस्त रहे, लेकिन आज हम वो बात नहीं करेंगे जो सब कर रहे हैं। हम बात करेंगे अमित शाह की कि अमित शाह आखिर अमित शाह कैसे बने। नमस्कार, मैं भारती सिंह आज इस खास प्रोग्राम में बात करेंगे किस्सा अमित शाह का। अमित शाह के सहपाठी सुधीर बताते हैं कि अमित शाह ने अपने जीवन का पहला चुनाव क्लास मॉनिटर के लिए कक्षा सात में लड़ा था, जिसमें उन्हें 75% छात्रों ने वोट दिया था। इसके बाद अमित शाह ने आखिर कैसे पार्टी को जीत दिलाने के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, आखिर कैसे पार्टी के मेंबर्स की संख्या दो करोड़ से ग्यारह करोड़ कर दी, आखिर क्यों जीत हाथ लगने के बाद भी अन्य दल अमित शाह के गणित में फंस जाते हैं। आइए हम आपको बताते हैं। अमित शाह का जन्म सन उन्नीस सौ चौंसठ में महाराष्ट्र राज्य में एक गुजराती परिवार में हुआ था। इनका परिवार गुजरात के मेहसाना गांव से संबंधित है। अमित शाह का पूरा नाम अमित अनिल चंद शाह है। अमित शाह की प्राथमिक शिक्षा मेहसाना के स्कूल से हुई। इन्होंने अहमदाबाद के सीयू शाह साइंस कॉलेज से बायोकेमिस्ट्री में स्नातक की परीक्षा उत्तीर्ण की। चौदह वर्ष की आयु में ही इन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ में एक तरुण स्वयंसेवक के रूप में ज्वाइन किया। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से ही इन्हें देश के लिए कुछ करने की प्रेरणा मिली। कॉलेज के समय से ही अमित शाह BJP के छात्र संगठन अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के लिए कार्य करते थे। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से पिचासी में अमित शाह आधिकारिक रूप से भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। अपने प्रारंभिक करियर में इन्होंने अपने पिताजी का बिजनेस भी संभाला था। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय जनता पार्टी के विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए अमित शाह को टिकट दिया गया। उन्होंने गुजरात की सरखेज विधानसभा सीट से चुनाव लड़ा और चुनाव में जीत दर्ज की। इसके बाद उन्होंने इस सीट से लगातार तीन बार जीत दर्ज की। वर्ष दो हज़ार दो में गुजरात के विधानसभा चुनाव में जब BJP को भारी मतों से जीत मिली तो पार्टी ने इन्हें मंत्री पद से सम्मानित किया था तथा कई प्रमुख विभाग इन्हें दिए गए। उस समय गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी थे। भारत में वर्ष दो हज़ार चौदह में लोकसभा के चुनाव हुए। भारतीय जनता पार्टी में नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री पद के लिए दावेदारी पेश की, जिसे BJP ने सर्वसम्मति से स्वीकार किया। पार्टी ने उत्तर प्रदेश राज्य के लिए अमित शाह को चुनाव प्रचार करने की जिम्मेदारी सौंपी। उत्तर प्रदेश में भाजपा ने अस्सी सीटों में से इकहत्तर सीटों पर जीत दर्ज की। भाजपा की यह सबसे बड़ी जीत थी।
लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज करने के बाद राजनाथ सिंह, जो तत्कालीन भाजपा के अध्यक्ष थे, को भारत का गृह मंत्री बनाया गया और अमित शाह को भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष। फिर 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में रिकॉर्ड तोड़ जीत दर्ज करने के बाद उनको कैबिनेट में शामिल किया गया और देश का गृह मंत्री बनाया गया। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनवाने का श्रेय अक्सर अमित शाह को दिया जाता है, जिन पर वो अपने और प्रधानमंत्री के रिश्ते को बहुत सरल बताते हुए कहते हैं कि मैं अगर उनका हर काम करने में सक्षम हूं तो मैं उनका बेस्ट मैन हूं और अगर कोई और मुझसे बेहतर तरीके से उनका हर काम कर सकता है तो वो उनका बेस्ट मैन होगा। इसमें कुछ भी पर्सनल नहीं है। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।